दोस्तों, सरकार का ये दोहरा रवैया देखिए। एक तरफ जहां सरकार आवास योजना के तहत लोगों को घर बांट रही है, वहीं दूसरे तरफ वो हर घंटे अंठावन से भी अधिक परिवारों को बेघर कर रही है। रोजाना हमारे देश में 300 से अधिक घर तोड़े जाते हैं, ऐसा मैं नहीं, housing and land rights network की Report कहती है। दोस्तों, दिल दहला देने वाली ये Report मोदी जी के दावों और उनकी गारंटी की धज्जी उड़ा रही है। जानते हैं और क्या-क्या खुलासा हुआ इस Report में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और हो सके तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना। नमस्कार, मैं गेटी भाव्या और आप देख रहे हैं DeshNeeti।
DeshNeeti, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
Housing and land rights network यानी HLRN ने 2022 और 2023 में मोदी सरकार ने कितने घर तोड़े उसका Report जारी किया है। दोस्तों, आश्चर्य करने वाली बात है कि इन दो सालों में साढ़े सात लाख लोगों को सरकार ने उन्हीं के घर से बेदखल कर दिया है। एक दशमलव तिरपन लाख घर तोड़े गए। Report में इसे जबरन बेदखली 2022 और 2023 का नाम दिया है। बता दें कि 2022 में कोर्ट के आदेश से 33,360 लोगों ने अपने मेहनत से बना घर खोया। वहीं 2023 में इसकी संख्या बढ़कर 2.6 लाख हो गई, यानी 2,60,000। केवल इन दो सालों में कुल 3 लाख लोगों ने कोर्ट के मिले आदेशों से अपने घर खोए। और इसके साथ ही HLRN ने यह भी दावा किया कि सरकार ने घर तोड़ने से पहले उचित प्रक्रिया का अनुसरण नहीं किया और मन मर्जी से भी ऐसे कई मकानों को ध्वस्त कर दिया गया। HLRN जनरल कमेंट 7 1997 का United Nation Committee on Economics and Social and Cultural Rights के परिभाषा का उपयोग करते हुए कहता है, उनके अनुसार जबरन बेदखली व्यक्तियों, परिवारों या समुदायों को उनकी इच्छा के विरुद्ध बिना किसी कानूनी या अन्य सुरक्षा, अन्य प्रावधान और कानून तक पहुंच के बिना उनके घरों या जमीनों से स्थायी या अस्थायी तौर पर निकाल देना है, जिसका उल्लंघन सरकार ने कई दफा किया है। और बता दूं आपको कि 2022 में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में विध्वंस की लगभग 178 घटनाएं दाखिल की गई, जिसमें 46,371 घर ध्वस्त कर दिए गए और 2.6 लाख लोगों ने अपना घर खो दिया। वहीं बात करें अगर 2023 की तो आंकड़े बड़ी तेजी से बढ़ता हुआ दिखा। 146 मामले सामने आए, जिसका परिणाम स्वरूप 1,07,499 घर ध्वस्त हुए और कम से कम 5.15 लाख लोगों को जबरन बेदखल होना पड़ा। HLRN की गणना के अनुसार 2023 में पिछले 7 सालों के मुकाबले सबसे अधिक घर तोड़े गए और अंदाजा लगाते हुए कहा कि 2023 में देश में रोजाना दो सौ चौरानवे घर तोड़े गए, जबकि 2022 में प्रतिदिन कम से कम एक सौ उनतीस घर तोड़े गए और हर घंटे 25 परिवार बेघर किए गए। 2017 से 2023 तक 16.8 लाख लोगों ने उससे ज्यादा अधिक लोगों को उनके घर से बेदखल कर दिया गया और करीब एक दशमलव सात करोड़ एक दशमलव सात करोड़ लोग बेदखली और विस्थापन के खतरे में अब भी हैं।
जबकि HLRN ने बताया कि जो आंकड़ा बताया गया है इस Report में, HLRN ने उससे भी कहीं ज्यादा आंकड़े निकल सकते हैं देश के कोने-कोने से। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उन्होंने अभी केवल 23 राज्यों और 4 यूनियन टेरिटरीज का ही प्राइमरी और सेकेंडरी डाटा कलेक्शन के द्वारा ये Report तैयार की है। आपको बता दूं कि इन शहरों में तुगलकाबाद दिल्ली, रामपीरनो टेकरो अहमदाबाद और फैजाबाद नया घाट अयोध्या शामिल है। और छोटे शहरों, कस्बे और गांव में भी इसका खूब प्रभाव पड़ा है, जिनमें गुड़गांव, दिल्ली, अहमदाबाद, अयोध्या, सूरत और नवी मुंबई सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। HLRN ने कहा जबरन बेदखली कई अन्य कारणों से भी की गई, जिनमें बुनियादी ढांचे और झूठी विकास परियोजनाएं, स्मार्ट सिटी परियोजनाएं, पर्यावरणीय परियोजनाएं, वन संरक्षण और वन्य जीव संरक्षण, आपदा प्रबंधन प्रयास और अन्य कारण शामिल हैं। मतलब दोस्तों, आप जो सुनते हैं ना मोदी जी, अमित शाह, योगी बाबा और बड़े-बड़े दिग्गज जिस इंफ्रास्ट्रक्चर की बात अपने भाषणों में करते हैं, उन भाषण के नीचे मलबे में कई गरीब परिवारों का घर ढहाया गया है। अभी आपने अकबर नगर के बारे में भी सुना होगा। लखनऊ में स्थित अकबर नगर को योगी सरकार ने इलीगल बताते हुए पूरा इलाका ही ध्वस्त करवा दिया। 74 याचिकाएं निष्कासित की गई, 78 घर को ध्वस्त कर दिया जाता है। अभी आपने अकबर नगर के बारे में सुना होगा। लखनऊ में स्थित अकबर नगर को योगी सरकार ने इलीगल बताते हुए पूरा इलाका ही ध्वस्त करवा दिया। 74 याचिकाएं निष्कासित की गई, 78 घरों को ध्वस्त किया जा रहा है। सालों से रह रहे परिवार के सपनों के मकान को, हंसते खेलते परिवारों के आंगन को सरकार इतने सालों बाद चूर चूर कर देती है। जबकि सुप्रीम कोर्ट तक ने सरकार को उन्हें कुछ वक्त देने को कहा था, लेकिन नहीं, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट तक की बात नहीं सुनी। मार्ग विस्तार, पुल निर्माण और स्मार्ट सिटी परियोजनाओं समेत बुनियादी ढांचे और विकास परियोजनाओं के चलते 35% लोग प्रभावित हुए। अन्य 4.7% पर्यावरणीय परियोजनाओं, वन संरक्षण और वन्य जीव संरक्षण के चलते बेदखली का शिकार बने, जबकि बचे हुए लोग कम आय से बने मकानों को असुरक्षित करार करते हुए सरकार ने उन घरों को गिरा दिया। Report ने यह भी बताया कि कई घरों को सजा के तौर पे, दंड के तौर पे भी ध्वस्त कर दिया गया। उदाहरण के लिए खरगोन मध्य प्रदेश, इलाहाबाद और सहारनपुर उत्तर प्रदेश, नूह हरियाणा और जहांगीरपुरी दिल्ली का नाम बताया। आगे Report में यह भी बताया गया है कि इस ध्वस्तीकरण से सबसे ज्यादा दिल्ली प्रभावित है। अकेले 2023 में लगभग 2.8 लोगों को वहां से बेदखल किया गया। बता दूं कि HLRN ने बताया कि 324 मामलों में से ये पूर्ण रूप से जानकारी केवल 122 मामलों में ही उपलब्ध थी, जिस पर HLRN कहता है इसका तात्पर्य यह है कि 72% मामलों में जहां जानकारी उपलब्ध है, सरकार प्रभावित व्यक्तियों को फिर से बसाने या उनका पुनर्वास करने में विफल रही है।
बड़ी दुविधा है दोस्तों, क्या कहा जाए। आप बस एक सवाल उठाकर देखिए, गारंटी की धूम एक तरफ और उस गारंटी का ध्वस्तीकरण एक तरफ। अगर आपको अब तक मामले की गंभीरता नहीं समझ आई है तो जाते जाते आपको राहत इंदौरी की एक शेर सुना देती हूँ, आपको समझ आ जाएगा। कहते हैं, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जड़ में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। पूरी Report पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहे देशनीति। धन्यवाद।